गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कल हमने डिस्कस किया था शीत युद्ध के बारे में और हमने देखा था कि शीत युद्ध के प्रभाव क्या हुए। तो इसमें सबसे पहला प्रभाव तो ये हमने बताया था कि इससे दो ध्रुवीय विश्व की शुरुआत हुई। तो दो ध्रुवीय विश्व की शुरुआत को हम इस वीडियो में समझेंगे कि दो ध्रुवीय विश्व से क्या तात्पर्य है। दो ध्रुवीय विश्व से अर्थ है कि विश्व के ज़्यादातर देश दो महाशक्तियों की ओर आकर्षित होने लगे या उनके द्वारा बनाए हुए गुट में शामिल होने लगे। ये दो महाशक्तियाँ जैसे आपको विदित है कि एक था संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरा था सोवियत संघ। तो इस तरह से दुनिया के तमाम देश दो गुटों में शामिल होने लगे और इस प्रकार दो महाशक्तियों में दुनिया के देशों के शामिल होने को दो ध्रुवीय विश्व की प्रारंभ कहा जाता है। अब इसमें जैसे कि आप जानते हैं कि दूसरे विश्व युद्ध में ये दोनों देश एक साथ धुरी राष्ट्रों का सामना कर रहे थे और जिस प्रकार जापान को परास्त करने में आत्मसमर्पण समर्पण कराने में अमेरिका का हाथ रहा तो ठीक उसी प्रकार जर्मनी को हराने में सोवियत संघ का बहुत बड़ा योगदान था। लेकिन ऐसी क्या बात हुई कि ये दोनों देश जो मित्र राष्ट्र की तरफ़ से एक साथ थे, ये कैसे इनमें मनमुटाव हुआ और एक शीत युद्ध का लंबा दौर चला। तो इसकी पीछे काफ़ी लंबी कहानी है कि जैसे 1917 में सोवियत संघ में बोल्शेविक क्रांति होती है, जिसमें जार के शासन को हटाया जाता है और वहाँ के जो नेता उभरते हैं व्लादिमीर लेनिन, वो वहाँ के नेता के तौर पर वहाँ देश का शासन चलाते हैं, जिसको अमेरिका के द्वारा सहमति प्रदान नहीं की जाती है। और काफ़ी सालों के बाद अमेरिका ने उसे एक राष्ट्र के रूप में स्वीकार किया था, एक सरकार के रूप में स्वीकार किया था। तो उसके बाद क्या हुआ कि जब अमेरिका के द्वारा जापान पर, उसके शहरों पर परमाणु बम गिराए गए तो रूस ने भी इसकी आलोचना की कि आपको परमाणु बम गिराने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन इन मनमुटाव के साथ साथ धीरे धीरे अमेरिका और ब्रिटेन ये नज़दीक आते गए और रूस के साथ, जो रूस यानी सोवियत संघ के साथ इनकी दूरियाँ बढ़ती गई। तो इस परिप्रेक्ष्य में सबसे पहला जिक्र आता है 1946 में ब्रिटेन के राष्ट्रपति जो चर्चिल थे, ब्रिटेन के राष्ट्रपति उस समय कौन से चर्चिल थे, विंस्टन चर्चिल। इन्होंने अमेरिका का एक फुलटन शहर है, फुलटन शहर, उसमें एक भाषण दिया था और जिसमें इन्होंने कहा था कि यूरोप के मध्य में एक लोहे की दीवार, कर्टेन ऑफ आयरन, लोहे की दीवार खड़ी की जा चुकी है, जिसका संकेत सोवियत संघ की तरफ था या सोवियत संघ की साम्यवादी व्यवस्था की तरफ था। और उसमें इन्होंने कहा कि हमें इसके खिलाफ एकजुट होकर काम करना पड़ेगा, यानी ब्रिटेन और अमेरिका को एक साथ आकर रूस के साम्यवाद का विरोध करना पड़ेगा। तो इस तरह से जो चर्चिल का फुलटन भाषण था, यह भी एक तरह से शीत युद्ध में इसने आग में घी तरह घी डालने का काम किया। उसके बाद फिर दूसरा आता है एक ट्रूमैन सिद्धांत। ट्रूमैन सिद्धांत अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे वो थे ट्रूमैन, लेकिन जब वर्ल्ड वार सेकंड चल रहा था, द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट थे, लेकिन उसके बाद ट्रूमैन वहाँ के राष्ट्रपति बने और ट्रूमैन ने एक सिद्धांत दिया जिसको ट्रूमैन सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। ये उन्नीस सौ सैंतालीस में इन्होंने दिया था। इन्होंने कहा कि हमें रूस के साम्यवादी प्रभाव को रोकने के लिए कुछ देशों को या यूरोपियन देशों को आर्थिक और वित्तीय सहायता देनी पड़ेगी, नहीं तो यदि हम आर्थिक और वित्तीय सहायता इन देशों को नहीं देंगे तो ये देश रूस के साम्यवादी प्रभाव में आ जाएँगे। और इस तरह से इसको ट्रूमैन सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। यदि आपसे पूछा जाए कि ट्रूमैन सिद्धांत क्या है तो इसमें आपको लिखना होगा कि ट्रूमैन अमेरिका के राष्ट्रपति थे। इन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस में एक सिद्धांत दिया जिसके द्वारा इन्होंने ये समझाया कि यदि हम यूरोपियन देशों को साम्यवाद के प्रभाव से रोकना है, रूस के सोवियत संघ के प्रभाव से रोकना है, तो हमें इनकी वित्तीय और आर्थिक मदद करनी पड़ेगी। और ट्रूमैन सिद्धांत से प्रभावित दो प्रमुख देश हैं, तुर्की और यूनान। तुर्की और यूनान। अब इन दोनों देशों की थोड़ा मैं कहानी आपको बता दूं।
जो तुर्की की बात है तो तुर्की में क्या हुआ कि सोवियत संघ चाहता था कि तुर्की अपने समुद्री मार्ग से हमारे जो व्यापारिक जितने भी जहाज़ जाएँगे उनको बिना रोक टोक जाने दें। और क्योंकि वही एक मार्ग था जहाँ से सोवियत संघ दुनिया के किसी भी इलाके में व्यापार कर सकता था और इसके लिए सोवियत संघ तुर्की पर लगातार दबाव डाल रहा था। तो उस समय ट्रूमैन सिद्धांत के अनुसार तुर्की को आर्थिक और वित्तीय सहायता दी गई, जिससे तुर्की ने सोवियत संघ का सामना किया और इस तरह से तुर्की को साम्यवाद के प्रभाव से रोका गया। दूसरी घटना आती है यूनान, या इसको ग्रीक भी कहते हैं। ग्रीक का जो गृह युद्ध था, यूनान का गृह युद्ध, उसमें एक कम्युनिस्ट पार्टी थी और दूसरी एक डेमोक्रेटिक पार्टी थी जिसका ग्रीस की सेना का सहयोग था। अब जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसको यूगोस्लाविया, यूगोस्लोवाकिया का सहयोग प्राप्त था और यूगोस्लोवाकिया का जो उस समय मुखिया था वो था टीटो, मार्शल टीटो। और यूगोस्लाविया भी, स्लोवाकिया भी एक कम्युनिस्ट राष्ट्र था। इस समय सोवियत संघ की भूमिका उसमें नहीं थी, क्योंकि सोवियत संघ और यूनाइटेड किंगडम में एक संधि हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हम इस गृह युद्ध में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो इस समय यूगोस्लावाकिया इसको सपोर्ट कर रहा था ग्रीक की कम्युनिस्ट पार्टी को, और फिर ट्रूमैन सिद्धांत के द्वारा जो वहाँ की डेमोक्रेटिक पार्टी थी जिसको वहाँ की आर्मी सपोर्ट कर रही थी, उसको वित्तीय और आर्थिक मदद दी गई और उसके द्वारा इसको ग्रीक को साम्यवाद के प्रभाव से रोका गया। तो इस तरह से आपने समझा कि ट्रूमैन सिद्धांत क्या है और ट्रूमैन सिद्धांत से किन किन दो देशों को साम्यवाद के प्रभाव से रोका गया, तो इसकी जानकारी आपको हो गई होगी कि दो देश तुर्की और यूनान हैं जिनको कि ट्रूमैन सिद्धांत के द्वारा आर्थिक और वित्तीय सहायता प्रदान की गई। यह बात ध्यान रखने की है कि ट्रूमैन सिद्धांत में किसी भी प्रकार की सैनिक सहायता का प्रावधान नहीं था। ट्रूमैन सिद्धांत में केवल वित्तीय और आर्थिक मदद का ही प्रावधान किया गया था। ये तो हो गया आपका ट्रूमैन सिद्धांत। अगली बात आती है कि आपका मार्शल योजना। आपके पास कई बार एक क्वेश्चन आता है कि मार्शल योजना क्या है या मार्शल योजना से आप क्या समझते हैं। तो मार्शल योजना जब ट्रूमैन अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उसी दौरान उनके विदेश सचिव थे जिनका नाम था मार्शल। मार्शल योजना भी उन्नीस सौ सैंतालीस में ही शुरू हुई थी और उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बावन तक ये चली। इस योजना के तहत मार्शल जो वहाँ के विदेश सचिव थे, उन्होंने कहा कि हमें यूरोपियन कंट्री को साम्यवाद के प्रभाव से रोकना है तो हमें इनकी आर्थिक मदद करनी पड़ेगी, इनकी हमें आर्थिक मदद करनी पड़ेगी। और इस तरह इसमें मुख्यतः पश्चिमी यूरोप के देशों को इन्होंने टारगेट किया और उनको सहायता प्रदान की गई, क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध में ज़्यादातर देश की आर्थिक स्थिति बदहाल हो गई थी और इन अमेरिका ने इन देशों को, इसमें लगभग 18 देशों को इन्होंने आर्थिक मदद दी थी मार्शल योजना के तहत। लेकिन उस 18 देशों में जो 50 परसेंट जो आर्थिक मदद थी वो पश्चिमी जर्मनी, ब्रिटेन और फ्रांस को दी गई थी और बाकी जो 50 परसेंट का भाग था वो अन्य 15 देशों को दिया गया था। तो इस तरह से मदद के नाम पे इनका मुख्य उद्देश्य यही था कि यूरोप में सोवियत संघ के साम्यवाद को, प्रभाव को रोकना, और उसके साथ-साथ इन्होंने यह भी कंडीशन रखी थी कि जो भी आप टेक्नोलॉजी खरीदेंगे या कच्चा माल खरीदेंगे, उस सब का आपको कहाँ से खरीदना पड़ेगा, यूएसए से लेना पड़ेगा, यानी पैसा भी हमारा ही हो और सामान भी हमारा ही बिके। तो इस तरह से इसको हम मार्शल योजना के नाम से जानते हैं। अब तो ये तो थी दो योजनाएँ जो अमेरिका के द्वारा चलाई गई, जो आपके क्वेश्चन में अक्सर पूछे जाते हैं कि ट्रूमैन सिद्धांत से आप क्या समझते हैं या मार्शल योजना क्या है। तो इन दोनों योजनाओं का जो मूल मकसद था, मूल मकसद ये था कि यूरोपियन देशों में या यूरोपियन कंट्रीज़ में साम्यवाद के प्रभाव को रोकना, और साम्यवाद के प्रभाव को रोकना है तो आपको उन देशों को उनकी आर्थिक और वित्तीय सहायता करनी पड़ेगी। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी। और उसके बाद आता है कि आ, सैनिक संगठनों का विकास। तो सैनिक संगठनों के विकास के बारे में हम दूसरे वीडियो में आपको बताएँगे। आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। Have a nice day.